सारे गमा कारवा 2.0 इसके साइड इफेक्ट नहीं होते तो आईए आपको कुछ उपाय बताते हैं उपाय नमबर एक सेंस्टिफ स्किन को साफ करने के लिए कैस्टर ओयल और ओलिव ओयल को बराबर मिलाएं फिर इस विश्रन को हाथ पर रगड कर गरम करें और चेहरे पर लगाएं इसके बाद कपड़े को गरम पानी में डुबो कर चेहरे पर रखें और जब तक कपड़ा ठंडा ना हो जाए इसको ऐसे ही नहने दें इसी उपाय को दोबारा दोड़ाएं स्किन नरम और चमकदार हो जाएगी उपाय नमबर दो तीन से चार बदाम रात को पानी में भुगो दें सुबह इन भीगे वे बदामों को आदा कप दूद में मिला कर पीस लें फिर इस पेस्ट को फ्रिज में रखें ठंडा करने अब रात को सोने से पहले इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं और सो जाएं अगले दिन सुबह पानी से चेहरा धोले आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी तो ये थे वो घरे लू उपाय जिन्हें अपना कर आप अपनी सेंस्टिफ स्किन की देखभाल कर सकती है स्किन एलर्जी हमारी तचा बहुती नाजुक और सेंस्टिफ होती है कई बार गलत खाने पीने की वज़े से कभी दवाई के साइड इफेट के कारण तो कभी बदलते मौसम की वज़े से या फिर किसी कास्मेटिक के इस्तमाल से स्किन में एलर्जी हो जाती है तो अच्छा लाल हो जाती है और उसमें खारिश होने लगती है इस समस्रा सी छुटकारा पाने के लिए हाजिर हैं कुछ घरेलू नुसके उपाए नमबर बन विटमिन E ओयल में कॉर्ड लिवर ओयल मिलाकर रैशिस पर लगाए रात भर इसे यूँ ही छोड़ दें सुभा तक रैशिस गायब हो जाएंगी उपाए नमबर दो तुलसी के पत्तों को पीस कर उसमें काली मिर्च, ओलिव ओयल और लहसुन मिलाकर पेस्ट बना ले फिर इस पेस्ट को जहां जहां रैश है वहां लगाएं रैश गायब हो जाएगी ये थे वो दो घरेलू नुसके जिने अपना कर आप स्किन रैश से छुटकारा पा सकती है स्किन स्पोईलर चेरे पर ये स्किन स्पोईलर होने के वही कारण है जिनसे हम अच्छी तना परिचित हैं धूब, धूल, पल्यूशन लेकिन फिक्र ना करें, कुछ घरेलू उपचार आपको फाइदा पहुचा सकते हैं उपाए नमबर एक दूद में पपीता मिलाकर उसकी पेस्ट्र बनाकर चेहरे पर लगाएं पपीते में एक तरह का एक्जाइमन होता है जो तूचा से गंदगी निकाल कर चेहरे को साफ करता है दो मिनट तक मालिश करने के बाद चेहरे को धोलें और इस क्रिया को हफ़ते में दो बार दोर आएं स्किन टॉनिक तूचा की अच्छी देखभाल के लिए हमारी स्किन को एक अच्छे टॉनिक, क्लिंजर और मॉस्चराइजर की जरूरत पढ़ती है टॉनिक को नजर अंदास कर देते है जबकि एक अच्छा टॉनिक ही है जो स्किन के मॉस्चराइजर को स्किन के पोर्स तक ले जाता है इसके लिए कुछ बहुत आसान घरेलू उपाय हैं जिनने अपना कर आप स्किन का टॉनिक घर में ही बना सकते हैं उपाय नमबर एक सफेद सिरके और पानी को मिला कर मिक्स्चर बना ले फिर कॉटन को इस मिक्सर में दुबो कर उससे चेहरा और गर्दन को पोश दें ये एक बेहतरीन स्किन टॉनिक है उपाय नमबर दो चेहरे पर नीबू का रस लगाएं फिर दस मिनट बाद उसे धोले ये सबसे प्रभावशाली तरीका है स्किन को साफ करने का तो ये फिर वो कुछ उपाय जिने अपना कर आप घर में ही स्किन टॉनिक बना सकती है स्ट्रेच मार्क स्ट्रेच मार्क यानि शरीर पर बनी फाइन लाइन्स होती है जो अचानक बजन के बढ़ने या घटने से या फिर प्रेगनेंसी की वज़े से शरीर पर आ जाती है इन स्ट्रेच मार्स को हटाने के लिए बहुत जरूरी है कि आप दिन में आठ से दस गलास पानी पिये क्योंकि शरीर में अगर पानी भरपूर हो तो कोशिकाएं बराबर काम करती हैं और मास पर दबाव नहीं पड़ता जिसके कारण शरीर पर स्ट्रेच मार्क आ जाते हैं आईए हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे घरेल उपाए जिनें अपना कर आप स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पा सकती हैं उपाए नमबर एक ओलिव ऑईल प्रेगनेंसी में स्ट्रेच मार्क को हटाने के लिए बहुत ही फाइदे मनत हैं ओलिव आईल को गरम करें और फिर रोजाना दो बार जिन जिन जगाँ पर निशान है वहाँ पर इससे मालिश करें जरूर फाइदा होगा ऐलोवीरा जेल भी स्ट्रेच मार्क मिटाने में काफी काम आता है हर रोज आप एलोवीरा जेल लेकर शरीर के उस हिस्से पर जहां जहां स्ट्रेच मार्क हैं उससे मालिश करें जल ही स्ट्रेच मार्क से छुटकारा पड़ जाएगा उपाए नमबर तीर अंडे का सफेद पोर्शन हमारी त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है ये शरीर से स्ट्रेच मार्क हटाने के भी काम आ सकता है पहले आप एक कच्छा अंडा लें उसमें से सफेद पोर्शन को अलग करें अब इस सफेद भाग को उन जगाओं पर लगाएं जहां जहां पर स्ट्रेच मार्क हैं फिर इस लेप को सूखने दे सूख जाने के बाद पानी से धोले और इसके बाद इस पर कोई मॉस्चिराइजर लगा दे जल्दी आपको फाइदा नजर आएगा तो ये थे वो को चुपाई जिन्हें अपना कर आप स्ट्रेच मार्क से चुटकारा पा सकती है आवाज दो हमको हम खो गए कब नींद से जागे सब सो गए मर जाएंगे हम अगर दूर तुम से हो गए आवाज दो हमको हम खो गए कब नींद से जागे कब सो गए मर जाएंगे हम अगर दूर तुम से हो गए आवाज दो हमको हम खो गए मा आवाज दूर दो हमको हमको Maple 맞 है मा जाऑ दूर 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 तुम से हो गए निकाहें चार करने लगे हम जिन्दगी से प्यार करने लगे तरते न थे मौत से अब मगर तरने लगे आवाज तो हमको हम खो गए कब नीद से जागे कब सो गए मर जाएंगे हम अगर दूर तुम से हो गए आवाज तो हमको हम खो गए हुई आवाज मौ तो हमको हमको συνयम जाओी हो जगे हम Rhigkeiten को हमको हम ऐसे जाहे हम कि भेग्यार बना कि धक्प25 टूर अजय disputes कि आवाज तो हमको हम डह करने तक म से कर दो हमको हम बत्पक हमको हमको खो फमेंस्टित झाल झाल